अब देखो बे इस वीडियो के अंदर हम तुम्हें बताएंगे कि कैसे तुम FF and FM Max के अंदर वाल है Config File बनाओगे और ये वाला जो मैठेड है ये दोनों गेम के अंदर वरकिंग है FF and FM Max तो तुम बिंदास इस मैठेड को अपलाई करके अपनी Config File तयार कर सकते हो और देखो जितने भी कोडिंग का हम प्रियोग करेंगे उन सब का लिंक तुम्हें कमेंड बॉक्स में पिन किया हुआ मिल जाएगा तो जाओ कोडिंग को डाउनलोड कर लो एंड वीडियो को पूरा देखना तभी तुम्हें बढ़िया से समझ जाएगा तो चलो फिर बीना किसी बख अभी इन दोनों को अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर रख देना है तो जैसा की देखो ये हमारा डाउनलोड फोल्डर है और इसके अंदर देखो ये कॉन्फिंग मेकिंग के नाम से एक और फोल्डर बना हुआ है अभी इसके अंदर देखो हमने दोनों फाइल को रख तुम्हें जिफ फाइल को लात मारके डिलीट कर देना है तो यहां से इस तरीके से यह डिलीट हो जाएगा अभी तुम्हें अपने गेम के फोल्डर के अंदर से एक फाइल को उठाना है तो उसके लिए देखो एक साइड ये वाला फोल्डर खोल लेना जहां पर खमारा यह कोडें अग्यार रहेगा के अंदर के अंदर आ जाने के बाद अभी देखो तुम्हें एक फोल्डर देखने को मिलेगा COM.dts. यहां पर देखो हमारे में क्या लिखा है गेम नेम लिखा है उसके बाद लिखा है अब देखो game name का मतलब यह है कि FF ठीक है अगर normal FF है तो last में TH लिखा रहेगा and FF max है तो last में max लिखा रहेगा ठीक है और game name की जहाँ FF का पूरा नाम लिखा रहेगा ठीक है पूरा नाम समझ जा FF का क्या है वही यहाँ पे लिखा रहेगा अब तुम्हें इसके अंदर आ जाना है यहाँ पे आ जने क बाद यह वाला जो फाइल मिलेगा पाल्टिकल रेक्वांट जो की बोले तो यहाँ पे देखो 2.2 एंबी कर रहेगा तो यह वाला जो फाइल रहेगा इसका इधर साइड ऐसा कर ले ना है लोंग कर करके रखो उसके बाद यहाँ पर copy का बटन म को कॉपी कर लेने के बाद तुम्हें यहाँ पर अपना एक्सागेर अप्लीकेशन ओपन कर लेना है तो यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं अभी दोखो यहाँ पर ओपन कर लेने के बाद तुम्हें थ्री लाइन के उपर क्लिक कर दो यहाँ पर तुम्हें तुम्हें यहाँ पर container के three dot के उपर click कर देना है उसके बाद आना है properties के उपर properties के उपर आजाने के बाद यहाँ पे color direct मिलेगा यहाँ पे click करके इसको 32 bit select कर देना है अब यह कर देने के बाद back आना है back आजाने के बाद तुम्हारा एक्सागेर ओपन होना चलू हो जाएगा तो देखो एक्सागेर के अंदर आ जाने के बाद तुम्हें यहां पर यह वाला फोल्डर देखने को मिल जाएगा तुम्हें यहां पर आजाने के बाद तुम्हें यहां पर यहां पर आजाने के बाद इसका जो प्रोग्राम है वो कुछ इस टाइप का ऐसा ओपन हो जाएगा यह open हो जाने के बाद file के उपर tap करो उसके बाद यहाँ पर open मिलेगा then open के उपर आ जाओ and यहाँ पर आ जाने के बाद फिर से my computer develop folder के अंदर and इस सब के अंदर आने के लिए double tap करते जाओ तुम इसके अंदर आते जाओगे इसके बाद तुम्हें आना एक config making के अंदर and यहाँ पर आ जाने के बाद इस वाली file को select कर लेना है जो कि रहेगा political response ठीक है इसको ऐसा tap करो यह selected हो जाएगा and इसको select कर देने के बाद सबसे नीचे open का button मिलेगा यहाँ पर इसके उपर click कर देना है उसके बाद यहाँ पर yes कर देना है and yes कर देने के बाद तुम्हें my computer develop folder के अंदर उसके बाद इसके अंदर मच जाना directly यहाँ पर इसको save करना है ठीक है इसके अंदर मच जाना confirm making के अंदर मच जाना अभी तुम्हें देखो यहाँ यह file name के आगे blank space मिलेगा तो यहाँ पर ऐसा click कर देना है तुम्हारा यहाँ पर pointer आ जाएगा अब pointer आ जाने के बाद उपर देखो एक keyboard का button मिलेगा इसके उपर क्लिक करो उसके बाद कुछ भी type करके इगड़म तगड़म जो भी चीज है यहाँ पर ऐसा type करके इसको save कर देना है इसके उपर क्लिक करो आपर इसके इस जगहां पर एक बटन मिलेगा इसके उपर क्लिक करो इसके उपर क्लिक करने बाद फिर से my computer give a folder के अंदर config making के अंदर इसको यहाँ पर इस जगहां पर एक save का button मिलेगा इसको save कर देना है अभी हमने इसका जो dump file है उसको निकाल लिया है अब हम लोग वापस से अपना empty manager open कर लेते हैं ताकि हम लोग dump file को edit कर सकें तो देखो empty manager के अंदर आ जाने के बाद अभी तुम्हें ये वाली file देखने को मिल जाएगी जो कि हमने अभी अभी extra gear से save करवाया है तो ये वाली file हमने अभी अभी safe किया है अब इसको हम लोग edit करेंगे तो edit करने से पहले तुम्हें ये वाली coding के अंदर आ जाना है वाल एक in config coding ठीक है इसके अंदर ऐसा tap करो इसके अंदर घुसर जाओगे अब यहाँ पे आज आनेक बाद तुम्हें देखो एक search value मिलेगी and एक edit value मिलेगी तो पहले तुम्हें search value को ऐसा copy कर लेना है और ये copy हो गया उसके बाद तुम्हें यहाँ पे edit value को भी इस तरीके से copy कर लेना है ठीक है यहाँ पे हम लोग दोनों एक साथ copy करेंगे ताक हमारा यह जो यहाँ पे-clipboard हो धो यहाँ पर यहाँ पी और लिखा हुआ है संपर यहाँ च्टान मिलेगा इसको सर्टब्स कर देना थो हम लोग इदर साहएंगे कि पेश्ट कर देंगे एहाँ यहां पर फाइंड वाले के अंदर तो फाइंड के अंदर तुम्हें यहां पर इस जहां पर अपनी सर्च वैलू को पेश्ट करना है तो देखो सर्च वैलू यहां पर पेश्ट हो गया उसके बाद तुम्हें यहां पर एक रिप्लेस का बटन मिलेगा आरी पी देखो आरी पी लिखा ह तो आल के उपर ऐसगो करना है यह वाला बटन मिलेगा अरे यार यार यह जो बटन है इसके उपर टैप करोगे तो तुम्हारा जो मतलब सर्च वालीव है वह सर्च करके रखो इसके बाद लाक मारके डिलीट कर दो ठीक है अब हमारी यह वाली फाइल बस्ती है जिसको हमने अभी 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 एडिट किया था तो एक बार चलो हम लोग इसको रिनेम भी कर देते हैं ताकि तुम लोग को एडिट करने में मतलब अब exagare के अंदर import करवाने में दिक्कत ना हो तो इसको रिनेम करेंगे इसको हटाएंगे एंड लिख देंगे चलो एडिटेड वैलू ठीक है एडिटेड लिख देते हैं इडिटेड फाइल ठीक है इसको ऐसा रिनेम कर देते हैं हम लोग इसको यार क्या ही बताए इसका spelling ग तो देखो एक्सागेर के अंदर आ जाने के बाद तुम्हें यहाँ पर फिर से पाल्टिकल रास कॉंट को सेलेक्ट कर लेना है तो ऐसा टैप करो यह सेलेक्ट हो जाएगा एंड इसको सेलेक्ट कर देने के बाद तुम्हें इस बार यहाँ पर क्लिक कर देना है इंपोर्ट ट सब्सक्क्राइब फिर सब्सक्राइब बटन में लेगा एपना कुछ पूरा होता है अभी हम लोग फिर से एंटी मैनेजर ओपन कर लेते हैं अपना लास्ट अप्लाई करने के लिए तो देखो mt manager के अंदर वापस आ जाने के बाद अभी तुम्हें यहाँ पर यह वाली फाइल देखने को मिल जाएगी new नाम से जो कि हमने अभी अभी safe किया है तो इसको पहले हम लोग इसका real name देगे तो real name देने के लिए यह वाली फाइल का name copy कर लेना है जो कि हमने अपने game के folders के अंदर से उठाये था ना तो इस वाली फाइल को ऐसा long press करके रखो rename करो rename कर देने के बाद इसका जो name है वो पूड़ा कपूला select all कर लो पहले and select all कर देने के बाद यहाँ पर इसको copy कर लेना है copy कर लेने के बाद इसको हटाओ and तुमने जब name copy कर लिया है तो इसको लाद मार के delete कर देना है and ध्यान रखना कि पहले name copy कर लो फिर delete करो ठीक है ये delete हो जाएगा अभी तुम्हें यहाँ पर यह new वाली जो file रहेगी इसको long press करके रखना है rename करना है and ये वाला नाम हटाना है and तुम्हारा जो real वाला name था file का उसको यहाँ पर paste करके ok कर देना है ok कर देने के बाद अभी ये file बिल्कुल ready है अभी हम लोग इसको चलते हैं अपने game के अंदर apply करने के लिए तो उसके लिए तुम्हें एक side ये खोल लेना है ये वाली file जहां पर तुम्हारी ये वाली file रहेगी उसके बाद दूसरी side ऐसा refresh करना है उसके बाद three line प्याओ फिर storage directory फिर android फिर data data के अंदर आ जाने के बाद अपने game के folder के अंदर ff max है तो max के अंदर जाना normal है तो normal के अंदर ठीक है आना है move या copy करा देना ठीक है तो copy के ऊपर क्लिक करो उसके बाद ok कर दो ok कर देने के बाद ऐसा आएगा तो ये वाला last वाला option select करके and इसको मतलब tick करके ok कर देना है ok कर देने के बाद तुम्हारी file जो थी वो इधर side apply हो चुकी है और उस घर के अंदर तुम्हें directly घुसना है तो मुक्का चला करके अपनी जो ज्वाश्टिक है उसको ऐसे आगे करते जाना और मुक्का एक हां से मतलब चलाए रहो तो तुम directly घर के अंदर ऐसा सीधा चीरते हुए घुसोरते चले जाओगे ठीक है किसी पत्थर के अंदर तो उसमें भी सेम पत्थर मतलब पत्थर के पास जाओ उसके बाद मुक्का चलाओ या हाथ में जो भी तलवार और वार हो तुम्हारा जो भी ऑजार है उसको ऐसे चलाते जाओ और जो एश्टिक आगे करते जाओ तो तुम उसको चीरते पारते जो भी घर दुआर है उसको सब उसके अंदर घुशते जाओगे ठीक है इस तरीके से यह वाला वाल है मतलब अपलाई होगा तो इसको अपलाई कर लेना अगर तुम्हें फाइल बनाना है तो बना सकते हो एंड इसका जो कोडिंग का लिंक है वो तुम्हें कमेंड बॉक्स में पिन किया हुआ मिल और देखो तुम्हारा कोई भी अखंड प्राड़ी दोस्त हो तो उसको भी वीडियो शेयर कर दो तो चलो फिर किसी और मौके पर मिलते हैं एंड बाइ किसी और मिलते हैं एंड उसके प्राड़ी टीज और देखो लिए एंड आ देख।